तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। और आज की जो हॉरर एक्सपायरी थी, ओ हो हो हो, जिगजैग एक्सपायरी रही है, राइट। मैं आप लोगों को बता दूं, मेरा जो आज का जो नेट पीएनएल जो बचा है मेरे पास 1692.50 पैसा, मतलब सोलह सौ बानवे रुपये दशमलव पचास पैसा मेरे पास बचा है आज का, ये मेरा प्रॉफिट है। उसमें से टैक्स काट दोगे तो शायद कट पिट के आठ सौ रुपये कुछ बचा तो बचा, नहीं बचा तो कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन स्टिल थोड़ा सा ग्रीन में खत्म किया क्योंकि मैं सुबह मॉर्निंग में घुस गया था, यहाँ पर यहाँ पर घुस गया था, लेकिन फिर वहां से और ये जो मोमेंटम है थोड़ा लेट कैप्चर किया, ठीक है। आपने कितना प्रॉफिट किया नीचे कमेंट में बता, लॉस किया तो कोई बात नहीं, यहाँ पर सीखेंगे और सीखने के बाद हम यहाँ पे क्या है प्लान करेंगे। और मैं आप लोगों के लिए एज यूजुअल कुछ ना कुछ नया ला रहा हूँ, आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं तो मैं भी तो आपके लिए कुछ करूंगा, राइट। तो मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल यहाँ पर कुछ ना कुछ यहाँ पर नया आज अनाउंस करके ही मैं जाऊंगा, ठीक है। पहले यहाँ पे समझ लेते हैं कि भाई आज की एक्सपायरी में हुआ क्या, मार्केट में क्या हुआ। मार्केट में क्या हुआ, यहाँ पर यहाँ पर एक जो शार्प डाउनफॉल आया, एक तो सीधी सी बात है भाई चाइना और ताइवान का जो वॉर है एक ही है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है आप लोगों को ये देखना पड़ेगा। आप लोगों को इतने दिन से पहले जो मैं बता रहा हूं कि मार्केट सौ सत्रह हजार दो सौ बीस के नीचे मार्केट यहां पर क्लोज नहीं देना चाहिए। मार्केट नीचे गया, यहां पर जो टेस्ट किया एग्जैक्टली पहले भी वहीं पे ही टेस्ट किया था और वहीं से ही बाउंस हुआ, लेकिन ये जो कैंडल अगर क्लोज दे देती नीचे, लेकिन देख रहे हो कितना शार्पली प्रोटेक्ट किया गया। इसलिए हमेशा कहा जाता है closing price is the most scariest price. Closing price पे हमेशा ध्यान देना चाहिए। ये चीज पसंद आ रही है तो पहली बात तो ये वीडियो को लाइक करो और कितना प्रॉफिट लॉस हुआ वो भी बताओ, और किस टॉपिक पे चाहिए और कौन सा सेक्टर एनालाइज करना है वो भी मेरे को नीचे फटाफट कमेंट में बता दो। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो लेवल था वो समहाउ प्रोटेक्ट हो गया, बट ये जो था लेवल यहाँ पर एक बार इसको एग्जैक्टली उसी लेवल पे यहाँ पर मार्केट ने उसको सलामी दी है, उसको टेस्टिंग दी है। यहाँ पर ऑब्वियसली बात है कि इतना आया तो यहाँ पर आपको पूरा प्रॉफिट कैप्चर करना इंपॉसिबल था क्योंकि वॉलेटिलिटी इतनी थी कि वापस उठ गया, ठीक है। यहाँ पर जिन लोगों ने प्रॉफिट किया, अब गलती क्या की, जब मार्केट दोबारा यहाँ पर रेंज पे अटका ना, मैं खुद एक घंटा हमने एक कॉल को हेज किया था जिसमें हार्डली पर लॉट चार सौ रुपये बचा, एक में सोलह सौ का प्रॉफिट, एक में बारह सौ का माइनस, ठीक है। कोई ज्यादा झूठ नहीं है भाई, हेजिंग की तो की, लेकिन उसमें नेट चार सौ रुपये का बचा है। लेकिन हेजिंग करना भी आना चाहिए, आपको हेजिंग करना आता तो नीचे कमेंट में बता दो, यस आता है हमें हेजिंग करना, नहीं आता तो एक वीडियो मैं उस पर भी बना दूंगा ये, लेकिन आपको मेरे को बताना पड़ेगा। अब उसके बाद क्या हुआ, मार्केट ने यहाँ पे ये देख रहे हो एग्जैक्टली जो रेजिस्टेंस है सोलह हजार सत्रह हजार सॉरी सत्रह हजार तीन सौ अस्सी का, मार्केट ने उसी के नीचे यहाँ पर क्लोजिंग दे दी है। यहाँ पर ये एक दिक्कत है, मतलब मार्केट यहाँ पर एक तो जिगजैग बना रहा है, जिगजैग बना के अब क्या है मार्केट इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, यहाँ पे क्या काफी लोगों ने प्रॉफिट खोया है ओवर ट्रेडिंग करके, जबकि यहाँ पे पैसा बनाया, ठीक है। आपने I hope over trading नहीं की होगी, नहीं की होगी तो भी मेरे को कमेंट बताना है। तो इसका मतलब क्या, अगर मार्केट सत्रह हजार दो सौ अस्सी के नीचे आता है और फाइनली अगर ये वाला लेवल दो सौ बीस, सत्रह हज़ार दो सौ बीस अगर यहाँ पे ब्रेक करता है तो आपको यहाँ पे मार्केट अगेन वापस से आता हुआ दिखेगा और अगर ये ब्रेक किया तो वापस से हमें सत्रह हज़ार के लेवल यहाँ पे टेस्ट करते हुए देखेंगे। लेकिन अब हमारी जब बाइंग कहाँ पर होगी, बाइंग हमारी होगी सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार चार सौ चालीस। क्यों क्यों होगी, यहाँ पे चीज समझो, यहाँ पर ये देख रहे हो, यहाँ पर ये जो आखिरी बाउंस है गिरने से पहले ये वाला जो बाउंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट बाउंस होता है, ठीक है। ये जो रिट्रेस हुआ ना तो इसके ऊपर जाएगा तो ही हम यहाँ पे बाय करेंगे और एल्स हम यहाँ पे उसको अवॉइड करेंगे। मार्केट अगर यहाँ पे हाई चांसेस है कि यहाँ पर कल मार्केट थोड़ा साइडवेज चला जाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी साइडवेज है, यहाँ पे भी साइडवेज है। उसके बाद देखते हैं कि मार्केट का ट्रेंड अपसाइड है या नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल स्ट्रेटेजी क्या है, सत्रह हजार दो सौ बीस के नीचे शार्प सेल है, सत्रह हजार दो सौ अस्सी के नीचे वीक हो जाएगा, ठीक है। बाइंग हमारी सत्रह हजार मतलब seventeen thousand three eighty के ऊपर ही हमारी यहाँ पर बाइंग होगी, राइट। ये चीज पसंद आ रही होगी तो आपने क्या कौन सा होल्ड किया है बीटीएसटी, मेरे को जरा नीचे बिल्कुल कमेंट में बताइए। यहाँ पर क्या हुआ, निफ्टी बैंक का एनालिसिस कर लेते हैं। निफ्टी बैंक का एनालिसिस भी क्या बोल रहा है, यहाँ पे ये देखो, ये जो डबल टॉप बना दिया यहाँ पर, यहाँ पर ये देखो डबल टॉप बना दिया, डबल टॉप बना दिया। मैं आप लोगों को कितने दिन से कह रहा था, राइट, मेरे कोई सा भी प्रीवियस एनालिसिस जाके चेक कर लेना, मैं क्या कह रहा था कि इस लेवल, ये जो क्योंकि मार्केट क्या है ना, इसको बार बार प्रोटेक्ट कर रहा है, मार्केट इसको बार बार प्रोटेक्ट कर रहा है। आज मार्केट ने उसको तोड़ दिया और मार्केट ने क्या क्लोजिंग नीचे दे दी, तो मतलब ये जो नीचे के जो डाउन साइड के लेवल है अब यहाँ पर खुल चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे बाइंग कहाँ पे करेंगे, बाइंग हम अब यहाँ पे करेंगे जब thirty seven thousand eight nine hundred और थर्टी एट थाउजेंड के ऊपर निकलेगा तभी हमारा यहाँ पर अब बाय बनता है। लेकिन ये जो, ये जो लास्ट का ये जो है यहाँ पर मतलब thirty seven thousand five thirty seven thousand five hundred के नीचे आया तो यहाँ पे हमें शार्प सेल देखने मिलेगा। शार्प सेल हमें यहाँ पे आराम से thirty seven thousand three hundred, ये जो लास्ट का ये जो लो लगाया है यहाँ पर आज, ये जो इसका लो है यहाँ पर है thirty seven thousand two sixty यहाँ पर है, और उसके बाद थर्टी सेवन थाउजेंड के हमें यहाँ पे लेवल आते हुए दिख सकते हैं अगर कंडीशन ऐसी रही तो। टेंस कंडीशन है, बट येस वहाँ पे जैसे रशिया यूक्रेन हुआ था वैसे ही चाइना ताइवान है। चाइना ताइवान के बारे में आपका क्या ख्याल है मुझे यहाँ पर बिल्कुल नीचे कमेंट में बताइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लुपिन है, लुपिन काफी बीटन डाउन स्टॉक था, यहाँ पर आज काफी एक न्यूज आई है जिसकी वजह से बाइंग आई है। यहाँ पर एक, यहाँ पे एक सिक्स सिक्सटी का यहाँ पे रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर निकलेगा तो हमें यहाँ पे सेवन हंड्रेड के यहाँ पे इस पे लेवल आते हुए दिखेंगे। तो लुपिन एक न्यूज मोमेंटम है और प्लस यहाँ पे काफी ज्यादा बाइंग आज बहुत अच्छी हुई है, तो मेक श्योर इसको अपने रेडार पर रखिए। और ये चीज़ पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, और Equity King पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर कि सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अपना सपोर्ट अपना यहाँ पर आपके लिए मैं यहाँ पर लाइव स्ट्रीम आऊँगा और वहाँ पे एक्यूरेट गाइडेंस दूंगा, और वो जो चीज़ है वो कल ट्वेल्व फोर्टी फाइव को आपको यूट्यूब के लाइव स्ट्रीम पे यहाँ पर आते हुए देखेगी। तो चलिए मिलते हैं अब कल। Thank you, bye bye, see you, love you all, thank you for this support.